तो पिशे लेक्षर में जैसे कि आपको बताया था कि बहुत ही इंपॉर्टेंट था पिशे लेक्षर, उसमें हम लोग पढ़ेते विजिक्रिक, अलग अलग जो केमेटिक्स ऑफ सर्कुलर मोशन होता है, उसमें बहुत अच्छे अच्छे कंसेप्स भी हम लोग देखेते हैं तो आज का लेक्षर और अगला दो लेक्षर उसमें बेस्ट है, ठीक है, वहां जो हम लोग पढ़ें उसमें लोग कुछ नुमरिकल सॉल्व करेंगे, और तुछ जादा भी पढ़ेंगे, पहले में तुछ पढ़ाऊंगा फिर नुमरिकल करवाऊंगा, तो अगर आप जरूर देखे, यह दो अगर्ड देखिए हैं, तो फिर हम लोग इस्टार्ट करते हैं, इसे परहने में तको सा यहां पर हलका सा बढ़ा जता हूँ, आज लोग कुछ नहीं देखने माले, इसी की मान लोग की यह सर्गार है, ठीक है, यह इसका सेंटर है, यह सर्कार है की य इसका radius R है, इसका radius chapter R है, तो जब circular motion कर रहा होगा, तो सबसे important चीछ क्या है? circular motion में, angular velocity होना चाहिए, ठीक है? जैसे कि कैंबर्टिक्स में, linear velocity important था, यहां पर क्या होगा? angular velocity important होगा, मानू कि इसका initial, मानू कि इसका angular velocity omega 0 है, अब omega 0 अगर मानू रिधर है, इसका मतलब क्या होगा? कि अगर, let's say कोई particle A यहां पढ़े, तो वो कि इसका move करेगा? इस side move करेगा, ऐसे ऐसे तरह कि ठीक है? इसको आप रख्या सकते हो? यहां पर एक वेलोसिटी होती है, तो कि इसका मतलब क्या होती है? अगर angular velocity constant है, तो हम लोग जामते हैं, कि ए पॉइंट पे, अगर omega 0 है, यहां पर एक velocity होती है, यहां पर किस fraction होती है? Tandential होती है, circular path के tendential होती है, tangent यह सब आप लोग जानते होगे, तो हम लोग जानते हैं, कि V is equal to क्या हो जाएगा, फिर omega 0 into r हो जाएगा, यहां तक पर कोई दिकत नहीं होना चाहिए, लेकिन यह कभ होगा? जब omega 0 constant होगा, तभी होगा यह, जब omega 0 constant होगा तभी 20 पर omega 0 r लिख सकते हैं, ठीक है? बसे ही है, formula तो हमें से हर जगर के लिए, लेकिन यह भी यह velocity पिल क्या हो जाएगा, यह भी constant हो जाएगा, ठीक है? तो ऐसे motion formula, basically uniform circular motion कहते हैं, uniform circular motion, जहां पर जिस particle पर श्पील होता है, वो constant होता है, श्पील constant होता है, direction बागु अभी यहां पर constant नहीं है, क्यों? क्योंकि हमेशा ने कहते हैं, इसका direction change हो रहा है, तो अगर direction constant नहीं है, तो as a hole अगर पुछा जाएग कि velocity constant है कि नहीं? तो of course velocity constant नहीं है, क्यों? क्योंकि velocity में बागु magnitude भी आता है, और direction भी आता है, चलो मान लिया कि magnitude constant है, लेकिन direction तो constant नहीं है, as a hole हम लोग कह सकते हैं कि V, यहां जो मैं लिखाऊ, basically magnitude wise लिखाऊ, magnitude इसका constant है, as a hole velocity is not constant, velocity vector is not constant, क्यों नहीं एक constant है, direction is, direction is changing continuously, direction is continuously change हो रहा है, इसी हे velocity vector constant नहीं है, इसी पर वासा ध्यान रखना है, नीट वाले को तो यही जपूस देता है, और इसी में खस आते रहता है, ठीक है? और बचलों बलग करके भी आते हैं, जो उन पर वरोसर होता है, तो की है, फिडिये तो होगे है, अब मालों हमेशा uniform circular motion होगा, यह जरूरी तो नहीं है, क्या हमेशा जब लोग कैनमेटिक्स परते था तो क्या हमेशा uniform motion होता था, क्या हमेशा speed constant होती थी अब हम पर, नहीं होती है कि, acceleration भी picture में आती थी, उसी तरह यहाँ पर भी acceleration picture में आएगी, अब यहाँ acceleration की जगा है, यहाँ पर एक नया कर्मा आ जाता है, angular acceleration, ठीक है, यह सब अब लोग किसे अच्छे में, in fact, discuss का चुक है, बहुत अच्छे से, linear acceleration जो वहाँ होता था, यहाँ पर, वो angular acceleration होता है, होता है, ठीक है, तो let's say, angular acceleration की axial vector है, उसका भी direction मान लो, मान लो, angular acceleration का direction इस तरह है, ठीक है, यह angular acceleration का direction है, सब दीक है, इसको हम लोग alpha से denote करते है, angular acceleration को, हम अब जानते हो, alpha से, अब देखो, angular acceleration का direction इसी तरह है, जिधा, angular velocity की direction इसी starting में, तो इसका मतलब क्या हुआ, हम लोग जाते है, acceleration का direction, अगर speed के direction में होती है, तो speed बढ़ती जाती है, मानते हो तुम, उसी तरह से angular velocity के direction में, अगर alpha है, तो angular velocity क्या होता जाएगा, बढ़ता बढ़ता जाएगा, ठीक है, वही अगर उल्टे डैक्शन में रखता है, यानि एंगुलर वलोसिटी क्या है, एंटी प्लोकवाइज है, अगर अलफा आपलोग प्लोकवाइज जे देते, तो एंगुलर वलोसिटी घटते घटते, जीरो हो जाता, फिल्ट, जीरो हो के फिर उ इंगुलर वलोसिटी भी चे Quinn होगी, angular velocity तो अगुलर बोसिटी चेंज होगी घटते, अगर ती हैंटी अग्यर वलोसिटी अगरुमेगा होगी ठीक है इनिसियल वाले को मैं व्मेगा नोड खें हो छोंड यह initial angular velocity है, इस चीज को धियान में रखना है और यह alpha क्या हो हो, यह angular acceleration है, इस चीज को धियान में रखना है तो चलो यह बात हो गई, अब उम लोग देखते हैं कि कौन सा equation, कैसे कैसे लगेगा और acceleration सब जानते होगे कि किस रहसे में लगता है, यह समय लोग पढ़ चुक है पहले, यहां पर दो तरह की acceleration आ जाते हैं एक tangential acceleration और एक radial acceleration या centripetal acceleration, centripetal acceleration कितार रखता है वो हमेशन towards the center रखता है, centripetal acceleration जिसको हम लोग AC से गिनोट परके हैं वो हमेशन towards the center रखता है जिसका value क्या होता है, हम लोग पढ़े थे omega square r या v square by r, ठीक है, omega को अगर v by r लिगोगे, omega को v by r लिगोगे तो v square by r भी आ जाएगा और tenential acceleration क्या होता है, alpha into r होता है, ठीक है, महीं हम आपने बिचूर बतारों, taxon के लिए vector form में हम लोग पहले पढ़ चुके है, alpha plus r होता है, उसी तरह omega plus r होता है, यह सब लोग जानते होगे, ठीक है, यहां तक कोई दिक्रत नहीं होनी चाहिए, अब हम लोग आगे पढ़ता जिस तरह वहां पे equations of motion होते थे, linear equations of motion, क्या-क्या होते थे, थ्वायाग देख लेते हैं, v equal to u plus at होता था, दूसरा, s is equal to ut plus half at square होता था, ठीक है, और तीसरा क्या होता था, v square is equal to u square plus 2as होता था, ठीक है, सारा simple का क्या meaning होता है, यह सब तुम लोग जानते होगे, ठीक है, अ अब यहाँ पर क्या होगा, तो यहाँ बभू कुछ ले करना है, कुछ derivation करने की यहाँ पर जरूद नहीं है, बस v का analogy form हो यहाँ पर लिख देना है, ठीक है, तो मैं आपको को बताता हूँ, equations of motion in circular motion, है न, circular motion के लिए क्या equation होगा है, ठीक है, अब यहाँ पर आपको लेख अब देखो, U क्या होता था, initial velocity होता था, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, initial angular velocity हो जाएगा, V क्या होता था, final velocity होता था, तो यहाँ पर final angular velocity हो जाएगा, A क्या होता था, acceleration होता था, तो यहाँ पर angular acceleration हो जाएगा, यहाँ अलफा, T, time होता था, time को time नहीं रहे है, ठीक है, S, displacement बहुतता था वहां पर, यहां पर क्या हो जाएगा? angular displacement बुजाएगा वहाँ displacement, यहां angular displacement और तो कुछ नहीं नहीं है यहां पर तो बस किर दिर देखे हम लो इसको पहला क्या हो जाएगा? V इसको omega लिप रेते हम लो final angular velocity जब alpha होगा तो angular velocity तो बढ़ की जाएगी तो omega इसको लिप रेते है omega final angular velocity omega final angular velocity ठीक है? और omega 0 के आपको initial angular velocity इस इसको तो आसे दिहान लेते है बहुत सब बुक में omega f, omega i भी लिखा रहते है मुझको यह वाली आजाते है omega 0 u के जगा हो जाएगा? omega 0 को जाएगा plus तो plus ही जाएगा a के जगा alpha हो जाएगा t के जगा t को जाएगा तो यह clear बोड़ो सेकेंड चेंड होगा s की जगा क्या हो जाएगा? जल्दी से बोड़ो theta क्या है यहांपर? angular displacement है theta यहांपर angular displacement है ठीक है? u के जगा omega 0 t plus half alpha t squared याद रखाएगा भी देखाएगा तो इसको रटने की जोड़ोग नहीं है दिमाग पर बोल आना इसके जगा यह लिप्ते जाने circular motion के लिए मैं यह सब याद रहा हूँ लेगिन a second में लिख भी देता हूँ v square is equal to u square plus 2 a s v के जगा omega u के जगा omega 0 initial angular velocity plus 2 2 ही रहेगा a के जगा alpha s के जगा theta कोई दिकत आई हो कोई दिकत नहीं होगी लेकिन लेकिन यह सब कभ वैलिड है यह सब अभी वैलिड है यह सब अभी वैलिड है यह वाला equation कभ वैलिड होता था जब acceleration constant होता था जब acceleration constant होता था यह सब अभी वैलिड होंगे जब angular acceleration constant होगा है न, अगर angular acceleration है न, constant नहीं हुआ, उस पर भी हम लोग question करेंगे, तो हम लोग basic differentiation method है, जहां से यह सब derived होता है, उस पर हम लोग जाकर solve करेंगे, है न, differentiate तो हम लिखेंगे, फिर integrate कर देंगे उसको, ठीक है, तो अगी तकाल अभीद है न, starting में हम लोग constant acceleration के लिए बढ़ते हैं, कोई लिकर, एक और equation होता है, याद है, पांचमे second में कितना distance travelled होता है, याद है यह formula, nth second वाला formula, snth, याद होगा, u plus a by 2, 2n minus 1, याद है formula, फांचमे second में, शक्के second में, तो इसका, यह equation of motion में नहीं इसको गिनते हैं, इसका भी derivation, easy ही रगता है, यह c का use करके, इसको derive करते हैं, लेकिन यह भी याद रखना चाहिए, नीट वाले पर तो dad बहुत पर पूछ चुका है, तो इसकी दलगा यहाँ पर क्या बजाएगा, s displacement होगा, तो यह theta nth, theta nth मतलब क्या हुआ, पांच में second में, कितना angular displacement हुआ, है ना, 5 second में, और पांच में second में, फर्क है, है ना, theta nth होगी है, u के जागा क्या हो जाएगा, omega nought हो जाएगा, plus a के जागा alpha by 2, 2n minus 1n, अगर पांच में second कुछा है, तो रहेंका value 5 देखना है, ठीक है, तो यह, 4 important होगे यहाँ, यउइन से तो سबका पता है, एक बाद i majस न रहें है, omega का unit क्या होता है, radiant per second, omega naught, radiant per second, alpha, radiant per second square, radiant per second square, तag इस इसको याद है, क्यों? क्योंकि, alpha देखो, ़ो, यह होता है, डी omega- validity होता है, d omega बाटटी की होता है d omega क्या होगी ? omega तो क्या होगी ? radian per second और 1 second एक time और है तो time के साथ और divide पर हो गए तो radian per second square वज़ा है था ठीक है ? तो I hope आप लोगोगों यह सब clear हो गया हो ज़ए है ना ? और tangential acceleration यह सब पर dialation सब तो मालगों हो understood तो आप लोग इसको पहले नोट कीजिए, है ना पिर हम लोग एक एक कोश्चन परके लेगते हैं, ठीक है, ताकि आप लोग प्रैक्टिस हो जाए, पैसे ज्यादा था फॉर्मूला बेस्ट रहेगा, लेकिन एक दू तू बनता है यह है, है ना, नोट कीजिए पहले यह कोश्चन परके हैं, तो जो लोग चैनल लेना पसंद करते हों, कि अभी तक में कुछ भी कोश्चन समधाया नहीं, तो इसको पहुच करके आपनों बना सकते हों, किसी की कोश्चन क्या करा है, मैं इसका टर्मिनलोजी आ लिग दिया हूँ, ऐसे कोश्चन पूरा नमबर फ पर मुवफ यह जिसका की रदियस 1.5 मीटर है, ठीक है, अट अर्फा, पोश्चन में अर्फा करके नहीं लिखाड़ाएगा, बहां लिखे है का, अट गॉंस्टन अंगुलर अक्चलराशन, ठीक है, ऐसे कोश्चन अंगुलर अक्चलराशन, ठीक है, फिर दिया हूँ अग अगुलर अंगुलर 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 आप लोग बनाईएगा, चेक किज़ेगा तो सबसे पहले इसका डाग्राम कभी भी फिजिक्स में मैं हमेसा कहता हूँ कि डाग्राम बनाऊगे वह ऐसा clarity होगी है ना, अब circular पात रहा है एक ellipsu ellipsu बना दिये, ठीक है आप अलफा का सेंस है घुमदें पर तो सेंस है सेम डाग्राम में है, ठीक है तो रेसे भी हम लोग एंटीक्रापाइश है, बार एक दो थीन हाँ एंटीक्रापाइश मान रहते है अब इसको solve कैसे किया रहते तो देखो सबकुछ को सही है सबकुछ SI unit में है radius SI unit में है, alphabet SI unit में लेकिन omega naught फ़सर ही कर देड़ा है वो SI unit में नहीं वो revolution per minute है ठीक, rpm मतलब है revolution per minute एक minute में कितना revolution करेगी तो सबसे पहले हम लोग को SI unit में change करना है तब ही को हम लोग equation में लगाएगे तो जो चीज़ हम को चाहिए यह हो, SI unit में आएजी तो चलिए, सबक करते है omega naught में ही तिंकत है omega naught में लेकिया omega naught के है 60 by rpm rpm revolution per minute एक काम तो बहुत आराम से कर सकते हो minute time का unit है ठीक है, और per minute एक minute में है तो इसको क्यों नब per second में change कर दी लगा ठीक है? तो अपने ही बलोग बताओ कि per second में change करने के लिए क्या करना होगा 60 से divide करना होगा क्योंकि per minute है यानि minute नीचे में, denominator में एक minute में कितने second होते है 60 seconds होते हैं इसको एक काम तो हम लोग कर सकते हैं 1 by 60, 60 से यानि divide करके इसको revolution per second में लेते रहा है यहां तक fossil logic काम किया यहां तक तो कहुंच ले ठीक है? और इससे आधी एक ठीक ना लिए 1 by pi rps ऐसा ऐसा कुछ और को होता रही है revolution per second लेकिन हम लोग कैसे unit क्या होता है अगर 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 से चीक है? Radian per second होता है Radian में तक क्या होगा? Angle का unit है तो समझे लोग इसको angle के form में लाना है revolution के form में नहीं रखना है ठीक है? तो अब यहां पर हम लोग थोड़ा सा unitary method लाना है करें कैसे? देखना अगर मालनो कोई particle यह यहां पर है यह एक revolution करती है ठीक है? एक revolution करती है तो उस revolution में वो कितना angle cover रखती है एक complete revolution में कितना angle cover होगा 360V जिसको की radian लेखा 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 मान तो इसको तो इन 1 revolution इन 1 revolution angle cover कितना होगा 2 pi होगा तो आप तुमी रोग बताओ मालों की speed के form में नहीं था एक second में एक revolution तो उसमें कितना angle cover होगा 2 pi होगा तो रखती है यह भी radian per second के form में रहेगा second से दोनों तर डिवाइड कर दिये तो पताओ 1 by pi rps में कितना cover होगा 1 by pi rps में कितना cover होगा 1 by pi से multiply कर देना होगा unity method तो आता ही होगा तो 1 by pi से multiply तो यह कितना होगा radian per second में आ गया इसको solve पर होगे तो 2 radian per second आ गया तो यह ही पापको initial emerald velocity आ गयी है हम लोग की अच्छा ठीक है capital N मालो capital N मतलब revolution per minute क्योंकि जब 12 class में जाओ यह बहुत पाँ यूज होने रगे तो यह formula अपने हाँ याद रह जाएगी और college में कुछ बहुत जादा यूज होने रगे था हम लोग mechanical तो एक formula इसके लिए याद कर रो कि अगर revolution per minute में दिया होगा revolution per minute वहाँ कहीं radian per second में नहीं लिखा जाता है ठीक है सद्यों से चला आ रहा है तो omega जो होता है इसका formula याद रहा है omega जो होता है 2 pi n by 60 होता है 2 pi n by 60 ठीक है 2 pi n by 60 n क्या रहा है यहाँ पर RPM में है revolution per minute और omega radian per second में अब देखो इसको तुम यहाँ पर चाहो तो पूट करके देखो कि फॉर्मुला से यह रहा है कि नहीं n के जागा 60 by pi पूट करोगे तो pi कटेगा 60 कटेगा बचेगा 2 2 radian per second को आ रहा है ऐसे भी आ रहा है तो यह मैं सम्झा गी है कि यह formula कैसे पिनाई होता है चाहो तो तो इस formula को यहाँ रख सकते हो ठीक है नहीं तो अराम से कर सकते हो 11 class पर तो मैं भी यहाँ unity method लगा कि इतना असान रहता है दो मिनट अभी बच जाता तो बाकिया हुनों लों solve करते है final omega निकालना है 2 second के बाद alpha दिया होगा omega 0 दिया होगा तो हमको क्या लगाना चाहिए equation of motion लगाना चाहिए तो सबसे पहला motion के लिए तो मुझको यह equation समझ में आ रहा है कि लगा देना चाहिए chemistry नों भी पढ़ चुके हो तो अब दिमाग में आ जाता होगा क्या-क्या दिया होगा तो क्या-क्या लगा देना चाहिए तो बहला equation of motion से यह आ जाए omega 0 कितना है 2 alpha कितना होगा 2 time कितना है clear ठीक है दूसरा sorry theta है न angular displacement कुछ है theta के लिए कौन सा लगा देना चाहिए यह बहला लगा देना चाहिए theta is equal to omega 0 t plus half alpha t square यह 3rd बहला भी लगा सकते है fc divided by ut plus half e t square omega 0 कितना बहा हो 2 time 2 half alpha 2 time t square इस बार फोड हो जाए यहाँ फोड आ गया 2 दुनी 4 plus 4 यहाँ 8 ठीक 8 क्या 8 minute तो लिखना होगा न तो theta बहुँ है न ऐसा इनट theta का क्या हो जाता है अब लो radian हो जाता है not divin radian लोँ सब काम radian में कर रहे को यहाँ भी radian है तो radian यह लिखना मत भूलना radian या rad भी लिख सकते हो ठीक है तीसरा question देंता है तीसरा question क्या क्या है linear galo city जाओंगा कब 2 seconds पे तो linear galo city का एक-ई-फॉर्मुला होता है V equal to omega r टीक है जा capital r कर देता हो में यहा capital r लिख V equal to omega r ना और किधार होता है linear tap यहाँ बिसिक्वी starting अभूल में बोडी यहाँ है तो 2 seconds के बाद हो सकता बोडी यहाँ पहुंच गए होगी तो linear galo city का यही tb रेडियस कितना बाभू 1.5, इसको 3 by 2 जिक दो, 6 into 3 by 2 कितना हो जाएगा, 9, तो 9 meter per second, यह संगे है, meter per second कहा से आ रहे है, इतना तो आता ही हो, क्या जिए, 9 meter per second, and velocity का 9 meter per second आ रहे है, चलो 3rd हो गया, अब क्या रिकाल ला है, Tandential Acceleration निकालना है, चली निकालते है Tandential Acceleration, 4th number, Tandential Acceleration, कब कर रिकाना है Tandential Acceleration, 2 second पर निकालना है, Tandential Acceleration का formula जाएदा है अगलो को, Alpha R होता है, Alpha R, Alpha R, ठीक है, तो Alpha कितना है, 2 है, और Radius कितना 1.5, यानि 3 बटा दो निकालना है, तो यहां से 3 आ गया, अब देखो Tandential Acceleration के मिल्ट क्या हो जाएगा, meter per second square हो जाएगा, 80 कर meter per second square हो जाएगा, सब में आ रहा हो गई, अब next देख रहे हैं, लास्ट कितना, Radial Acceleration, एक चिस देखो तो Alpha और R दोनो constant था, यानि Tandential Acceleration throughout the motion, हमेशा क्या होगा, constant होगा, अब देखो Tandential Acceleration है, Tandential Acceleration ही तो speed को बरहने का काम करता है, देखो इसले speed क्या हो, अच्छे ही हो रहा है, starting में अगर पुस्ता linear speed क्या है, तो omega naught into R अबते है, यानि 2 into 3, यानि 3 meter percent आता है, 2 second के बाद एको 9 meter per second होगा है, तो this is not an example of uniform circular motion, तो fourth होगया, लास्ट बेख रहे है, Radial Acceleration, 2 second पे निकाला है Radial Acceleration, Radial Acceleration तो formula क्या होता है, या तो D square by R लगाओ या, omega square R, या सम्मेगा स्कार R, या सम्मेगा स्कार R, या सम्मेगा क्या देख चुके है, या पीछे लाक्षर में, omega कहां करे ले है, 2 second पे लेकाल लेना होगे, omega square इकना हो जाएगा 36 हो जाएगा, Radius कितना है, 3 by 2, 2-3, 6 कितना बाद में करेगा, 18 बाद में, ठीक है, तो अगर direction, direction में पूछता है, वो भी अम लोग बता सकते हैं क्या, Radial acceleration का direction, यहां पे पूछता है, तो यहां पे इधर होगा, Tangential acceleration का direction, इधर होगा, tangent में होगा, ठीक है, linear velocity का दो दिखाई चुके है, omega direction इसी direction में होगा, लेकिन त्वस्तर जादा होगा, तो I hope आपको यह basic question सरु में आ गया होगा, एक हम simple formulation रोखिए, next question रेक्स रवाद होगा, उसमें आप लोग वीडियो पॉछ करके solve भी जेगा, तो इसको आप लोग तक तक note कर लीज़े, हाँ, तो next question करते हैं, ठीक है, अब आपको challenge लेना पसंद है, तो वीडियो पहुच करके अभी, इस question को solve करिए, फिल बाद में मिला लीज़ेगा, अभी तुम लोग नहीं कियो न, मा की लोग वीडियो पहुच है, उसको आदो है, ठीक है, तो मैं ही solve कर भी तो इसको, जो लोग कर भी है बहुत अच्छी बात है, मिलाइए, ठीक है, question है, उना हिंट लगबर लिखी दिया हूँ है, कि एक fan है, जिसको कि ओमेगा न, या न, इनिक्सल अंग्र वेरोसिटी, 100 revolution per second है, उसे switch off कर दिया लिया, यह न, fan को switch off कर दिया है, तो क्या होता है, वो बात में रुखता है, ठीक है, तो उसको रुखने में 5 मिनिट लग लग लिया, रुखने में उसको 5 मिनिट लग लग ल तो अभी वो revolution तो कर रहा है, तो वो कितना revolution करेगा, रुखने तक में कितना revolution को कर चुका होगा, यह निकालना है यहां पर, ठीक है, फिर यही portion तर दो portion में रेट कर दिया हम, alpha और omega average, तो इसको solve किया जाए, अब यहां पर भी, देखिए आप लो एक चीज, कि time मिनिट में तो सबसे में इसको second में change कर दिया जाए, यहना, एक minute में 60 seconds होते हैं, तो यह कितना हो जाएगा, 5 into 60, यानि 300 seconds हो जाएगा, चीक है, अच्छे, वो omega not revolution per second में है, और हमको radian per second में काम होता है, तो आप कौन सा formula वह अला लगा सकते हो, 2 pi n by 60, तेकि यहा 60 नहीं लगा नहीं ल 2 pi into 100, तो वो radian per second में आ जाएगा, लेकिन जो option में दिया हो, उसमें रखिया किता है, सारा answer revolution per second, revolution per second, इसको आए, इस form में था, ठीक है, तो इसको भी change ना किया जाए, क्योंकि यहां पर भी revolution ही निकाल गया, अब देखो, total number of revolution हो रहा है, मतलब एक तरह से angular displacement ही हो रहा है, total number of revolution, याद है जब आप लोग केमेटिफ में question पढ़ते थे कि कोई car है, जो कि 6 meter per second से चल रही है, ब्रेक लगाया गया है, वो पांस सेकेंड के बाद रुख जाती है, car, तो वो कितना दूर चल दिया होगी, car, रुखती है तो लेकिन दूर चलती है, जब ब्रेक लगाते है, तो वो कितना distance travel कर लिए होता है, तो उसी तरह का यह question है, ठीक है, तो हम लोग को basically यहाँ पर theta ही पूछा है, यह कुछ और नहीं पादू, बस theta ही है, theta क्या होगा, लेकिन क्या है यहाँ पर revolution में पूछा है, अगर radian per second में पूछता है कि कितना angle cover कर ली, तो इसको अब equation of motion लगाने के लिए alpha सबसे important है, क्योंकि तीनो equation of motion में alpha ज़रूर आता है, तो सबसे पहले हमारा factor होता है, alpha निकाल दिया जए, तो कैसे निकाला जाए alpha, तो चलो, देखते है, सबसे पहले alpha निकालता है, तो देखो alpha निकालने के लिए क्या पड़ा होगा, यानि B point सबसे प आगे जाक्तर रूपता है, तो उसकी final velocity zero हो जाती है, इसी तरह यहां पर final angular velocity क्या हो जाएगा, final angular velocity क्या हो चुक है, final angular velocity, final angular velocity, omega क्या हो चुक है, यहां पर बागो, zero हो चुक है, यह सी समन में आगे, तो पहना dimension लगा दो, omega यहीं बढ़ दू, omega 0 प्लस alpha इंट्रो ट, omega क्या ह हो चुक है, zero हो चुक है, omega 0 कितना है, 100, revolution per second में रहने देते हैं इसको, alpha क्या है, निकालना है, time कितना है रोगो, 300 है, ठीक है, तो यहां से alpha देखो तो निकाला हो, तो minus 100 by 300 आजाएगा, यानि alpha का value आजाएगा, minus 1 by 3 radian per second, radian नहीं, sorry, radian नहीं, क्यों radian नहीं होगा, क्यों तो यहां पर omega 0 revolution per second में लिए है, तो यह value आएगी, minus 1 by 3 revolution per second square, यह एक लिया होगा क्यों, अगर इसको radian में change करना है, तो revolution को radian में change करता हो, एक revolution में कितना होता है, 2 pi होता है, बस 2 pi से multiply करोगे, 2 pi by 3, तो वो radian per second square में आएगा, कोई रिकाल नहीं, चलो, तो यह B basically पहले solve ह अब एक को solve करते हैं, एक क्या कह रहा है कि कितना वो angular displacement, मतलब कितना वो revolution cover कर लेगा, कितना revolution, जैसे अगर angular displacement पूछता है, तो 2 pi अगर निकाल लेते, तो 2 pi में 8 revolution होता है, तो बाग में 2 pi से divide कर लेते, लेकिन यहा पे, इसलिए मैं, इसको change नहीं करना हूँ, तो यह divide by, बा वो भी लगा सकते, थर्ड बाद में लगा सकते, अगए तक थर्ड नहीं का रहा हम तो, चलो फड़ी से लगाते है, ओमेगा इसकार यह बलबो, ओमेगा नॉट स्कार प्लस 2 alpha theta, इसको भी लेकिनों कैसे solve करते हैं, दोनों लगा सकते हैं, ओमेगा इसक्ञार कितना हो चुक किता कितना नहीं देख लो इसको इधन ले लोगे तो दो जिरो और त्री उपड जाये तो टू नीच आया गए सही कर लो हुना मैं ठीक है बस हम इसको सौर को लो टू से इतना फाइफ वाल में कटेगा अगर इसको समझ लिए आप लोगे अगर मैं इसको रेडियन पर से निकालोगी अगर रेडियन में दिया हुआ है तो थीटा रेडियन में आता रेडियन में आते तो फर उसको number of revolution पूंछा है तो number of revolution कैसे निकालोगी अगर रेडियन में दिया हुआ है तो हम लोग फिल से इनुजी method लगाते कि एक evolution 2pi angle does up होता है तो एक evolution होता है तो one में किटना, evolution हो गए, इसमें कितना evolution हो गए ऐसे निकालना होता है? आपनों चेक करना है यहा है, मैं डायट यहां कुछ भी चेंज नहीं के है तो यहां पर आगिया ठीक है? इसको फर सोच लो फिर टेस्रा तर्टर देको तीसरा में क्या हुश है? ओमेगा एवरेज खुश है? ओमेगा एवरेज omega average का उतको formula होता है या omega average stat कैल से निppyहा सकती हो e b होग goods c 2 पीए ने et diez है अगर दोको उतको मालूम होगा तो omega-a avys नाइक,े for싵ला होता है. Para 9bar क्लास में भी आपको प्ड़े होगे, Lineal velocity वल्हें में कि u iq pp by 2 the average velocity shooting होता है तो omega जैता है,他說 , जीरो है, है न, final omega क्या है, 0 है, final omega 0 है, omega 0 कितना है बागुए, 100 है, 100 है, बड़ा 2, तो यह कितना होगी है, 50, revolution per second, यह omega average आगे है, अगर इससे निकालने का तुमको मन नहीं था, ठीक है, इससे निकालने का अगर मन नहीं है, तो फिर इसको कैसे कर सकते हो, इसको, इसको ऐसे भ कर सकते हो, सी नमबर है न, खीका एगी पड़तो, omega into t होता है, खीका एगी पड़तो, omega into t, तो omega कितना हो जाएगा, खीका बाट t हो जाएगा, खीका कितना है बागुए, revolution में बात कर जाएगा, अगर सब कुछ, तो 50, double zero, sorry, और time कितना है, 300 है, जैको डिवाइज करके, आर तो ये 50, रेडियन, सर्वी रेडियन ने बालबा बोला हो, revolution per second, revolution per second, खीका, फिल्या ये पड़तो, omega into t होता है, वालो हो है न, ऐसे भी निका सकते हो, या ऐसे भी ये formula भी याद कर सकते हो, न, नोट में ये वाला formula भी लिंदे न, रचाओ तो, तो ये question भी आईगो, कुछ लोग है न, कम से कम ये जहां पर तो बनाएंगी लोग है, ये तो असा नयात है, seed number वाला, तो आज के लिए बस इतना ही रखते हैं, न, next lecture में और सारे numericals करेंगे, acceleration पर खास कर, और जब acceleration constant नहीं होगा, तब जैसे हो नोग solve करेंगे, तो वो, anti point of view से और e point of view से बहुत important बोर्ड लेवर का होगा है, ये mute maximum, ठीक है, तो अपलोड नोट कीजिए इसको, have a nice day, thank you.